नवसकार मैं हूनी लू तो जैसे की आशंका जताई जा रही थी कि एरान अब खुल कर फ्रंट फुट पर खेलेगा हुआ भी कुछ ऐसा ही कल करीब साड़े साथ बजे अगर भारते समय अनुसार बात की जाए तो दस बजे के आसपास एरान ने जबरदस्त कह सकते हैं मिसाइल दागे इसराहिल पर हलाकि कितने कितना नुकसान इसरेल को हुआ है कितनी मिसाइल अंदर तक पहुँची है ये तो अभी आंकलन नहीं हो पाया है लेकिन कहा जा रहा है कि इसे इसरेल को बहुत जदा नुकसान हुआ है और सबसे बड़ी बात ये है कि अब इरान वर्सेज इसरेल ये युद्ध हो गया है यानि अब आमने सामने की लड़ाई शुरू हो गई है और इसे एक बड़े वर के रूप में देखा जा रहा है खास तोर पर अगर इरान की बात की जाए तो इसने साफ तोर से इलान कर दिया है ये तो पहली खेप है आगे देखे क्या होता है इसी पर बाच्चित करने के लिए मैंक मेरे साथ जुड़ गए है मैंक सबसे बड़ी बात है ये पहली खे इस पूरे वार का सुरूप बदल के रख दिया है और हम आपको सबसे पहले यह बताते हैं मुद्दे की बात करते हैं जो सब लोग जानना भी चाहते हैं कि आखे इस हमले से इसरेल में कितना नुकसान हुआ है इसको लेके देखिए अभी कोई पुक्ता जानकारी सामने नहीं है लेकिन हम आपको बताते हैं कि अरकि तरफ से आयारजीसी जो सेना है इरान की उसकी तरफ से जो है क्या दावा किया गया है इरान का कहना ऐशा है की और इरान का दावा है कि उसने इसरेल के करीब 20 F-35 प्लेंज को तबाह कर दिया है और ये बहुत बड़ी बात है इसी से हमले लगातार इस्रेल की तरफ से हो रहे हैं हमास हो गुती हो इस्बुल्ला हो और अब उसी का एक बहुत की दाना हो इस्रेल इन दावे इरान के हैं इस्रेल इसका खंडन कर रहा है अमेरिका इसका खंडन कर रहा है लेकिन जो इरान के दावे हैं उसको भी सामने रखना ज़रूरी है इरान का कहना ऐसा है कि करीब 20 F-35 प्लें तबाह हुए है और साथ में मुसाद का हेड़कॉर्टर भी निशाने पर था उस पर भी मिजाइल गिरी है और मुसाद के हेड़कॉर्टर को उड़ा दिया गया है यह कहना है इरान का अब देखिए गौर करने वाली बात यह है कि जो यह मिजाइल्स गिरे यह मिजाइल्स एक नेवाटिम एयर बेस है इसरेल का बताया जाता है कि ये इस नेवाटिम एयर बेस से ही जो F-35 प्लेंस फ्लाइ करके जो लिबनन में अटैक होते थे या जो गाजा में अटैक हुए ये प्लेंस इसी नेवाटिम एयर बेस से ही फ्लाइ कर रहे थे जो हमले नसरल्ला के ऊपर किये गए और जिसमें नसरल्ला की हुई उसको उस मिशन को शुरुआत इसी एयर बेस से किया गया था इसी लिए इरान ने इस नेवर टेम एयर बेस को टार्गेट किया है और ऐसा बताया जाता है जो इरान का कहना है कि यह हमला बिल्कुल सफल रहा है मिजाइल एयर बेस पे गिरी और करीब 20 F-35 प्लेंस तबा कर आए जिसमें आप कहे रहे हैं कि बहुत सारे अंदर भी आ गए कुछ को इंटरसेप्ट कर लिया गया और उसने इसरेयल के अंदर जाकर बहुत बड़ी तबाही की है और उसके बाद अब इरान कर रहा है कि हमने तबाही कहिए भरे इसराइल इसे माने या फिर ना माने अ दोर सकता है कि एक बड़ा हमला ड्रोन से और आपको बताता हूँ यह इरान की ऐसा सोशल मीडिया पर चर्चा है जैसा एकसपर्ट बता रहे हैं कि जो मिजाएल है इस को फार किया गया हमने अपने वीडियो में भी इसकर किया था नीलु कुछ वक्त पहले जो है इरान ने अठारा सो से दो हजार किलो मेटर का डिस्टेंस ये मिजायल ने ट्रैवल किया यह हाइपर सोनिक मिजायल है जो कि आवास से पंदरा गुना ज्यादा स्पीड से फ्लाइ कर सकती है और अपने साथ बड़ी मातरा में जो है वो वार हेट्स भी लेके जा सकती है तो यह हो या भूमत दिसागर में हो बड़े सारे एरक्राफ्ट केरियर्स खड़े हुए हैं एंटी मिजायल सिस्टम अमेरिका ने लगाए हुए है तो अब इस तरह की चर्चा है कि हो सकता है कि इरान की तरफ से और ज्यादा मिजायल की गई थी और यह भी संभव है कि हो सकता है अमेरिका की तरफ से कुछ मिजायल को जो है वो एंटी मिजायल सिस्टम ने उसको हवा में तबाह भी किया हो लेकिन इन सब के बावजूद जो तस्वीरे इस रेल से आई हैं अभी देखिए हम अगर हम इरान के दावे को अलग भी रखें और यह कहें कि पता पूरी तरह से अगर यह भी मान ले तो भी उसके बावजूद यह तस्वीरे जो इसरेल से आई हैं आप देखिए वहाँ पर तस्वीरे आई हैं कुछ रेस्टोरेंट्स हैं जिनके कांच तूटे हुए हैं एक स्कूल के उपर जो कल तस्वीरे आई उस पे हमने देखा आरें डोम इंटरस कर रहा है या उसके बाद किस तरह से लोग भागते सड़कों पर नजर आए लोग बंकर्स में चिप गए हाला के अलर्ट पहले से अमेरिका ने पहले से अलर्ट कर दिया था लेकिन इसके बावजूद में वहां पर इस वक्त पैनिक का माहॉल है लोग कई जगों से दूसरी इसरेल का जो हिस्ता है वहां पर जो लोग है सिटिजन है उनकी पूरी राद बंकर्स में बीती है और काफी सारी मिजाइल जो तस्वीर आई जिसका हम जिकर कर रहे थे कि रेस्टोरेंट में जो है वो तबाही हुई है एक बताया जाता है कि स्कूल के पास एक मिजाइल गि अब इसमें से कितनी तबाही हुई है ये शायद हमको आने वाले एक दो दिन में साफ साफ पता चलेगा कि कितनी तबाही हुई लेकिन ये निश्चित तौर पे है कि अब जो है ये आईरें डॉम सिस्टम देखिए एक साथ जब 180 या 200 मिजाइल होती है कल देखिए जो तस् रहे पूरा उलाका था वह पूरी तरह से रड़ी हो रख गाए एक साथ कई मिज्ण महाँ पर गिर रहे थे तो पूरा इलाका तो मैंद सवाल यही है कि यह टेखिए यह तो शुरुआ त हलोग् déjàle कर रखा था हमने पता था अब इरान खुलकर खेलेगा कूंकि जिस तरह से हमास खتم हुआ, हमास खतम हुआ, उसके बाद नसुल्ला मारा गया अब अब एरान के सामने कोई आप्शन यह था, यानि इससराइल भी अब पूरी तरह से तैयार है कि इसका ज़वाब दिया जाए और एरान भी पूरी तरह से तैयार है तो वह बहुत दिनों से जिस तरह से हनिया की मौत ही इसके बात से चुपी साधी बैटा था तो क्या वह तैयारी का वक्त ले रहा था जब फाल था कि जब यह तरह बात कोई बड़ा करता तो पूरी तैयारी के साथ देखिए यह जो आप बात कह रही है इसमें जो मुझे जो लगता है मेरा जो अपीनियन है जो मैं समझ पा रहा हूँ कि देखिए पहले हनिया को एसासिनेट किया गया उसके बाद नस्रल्ला की मौत होती है उसके बाद आईडियेफ जो है वो लेबनन के अंदर तक घुज आत लगातार अपील कर रहा था और नस्रल्ला की मौत की बाद बहुत बड़े लोगों में गुसा भी था तो इरान की इरान को जवाब देना एक मजबूरी हो गया था इरान के ऊपर इतना ज्यादा प्रेशर था और ऐसा लग रहा था मानलों की एक जो साइकलोजिकल बॉर होत रूस के विदेश मंतरी रूस के उप्रधान मंतरी इरान गए थे हाली में तो इसा बताया जाता है कि हमले के कुछ समय पहले इरान ने रूस को जानकारी दे थी कि हम बैलिस्टिक मिजाल से अटैक करने जा रहे हैं और यह भी जानकारी सामने आई है कि अमेरिका को भी इस कुफिया CIA के जरिये कि आज की रात इरान बड़ा अटैक कर सकता है इसलिए अमेरिका की तरफ से बार्निंग जारी की गई थी और यह बयान आ रहे थे बार बार की इरान जो है वो इस तरह की हरकत ना करे या हमला करेगा तो हम उसको जवाब देंगे लिए अमेरिका अचान है उस पर हम अलग से बात करेंगे लेकिन अगर इरान और इसरेल की सेने शमता देखे जाए तो यहां पर भारी इसरेल ही पड़ता दिखाई देता है इरान उस तरह के का नहीं है लेकिन सपोर्ट में रूस और चाइना एक तरफ है एक तरफ अमेरिका है दूसरी तरफ अकर इसरेल की बात की जाए वो तीन फ्रेंट पर पहले से सामने से खेल रहा है सामने से बार करा है है लेकिन अब इस वार ने इसरेल वर्स इरान का रूप ले लिया है इसमें कोई शक नहीए है कि नितन याहू और इस्रेयल अब पलटवार करेंगे, इसमें कोई दो राएंड है अब इसमें इस्लेयल का कहना ऐसा है कि जगा भी हम तये kulay करेंगे और वक्त भी करेंगे इरान भी इस बात के लिए तयार है, इरान भी इस बात को समझ रहा है, तयार है कि इस्रेली जो फोर्सेज है वो उस पर अटैक करेंगी, तो इरान की भी तयारी पूरी है, और साथ ही साथ देखिए, इरान अकेला नहीं खड़ा है, पीछे से रूस उसको बैक करने के लिए त अब अब पूरी दुनिया लेकर डूर को लेकर मिडिल इस्ट के बाध निकल चुक Coin अब फूरे सुर्ले में लिबनना वे इसमें पराइली सीना शड़ीयacak अब यह दइन व्पितारे लड़ा सवग लेरी है और अगर ऐसा होता है तो उसके परिणाम देखिए कल रात को हमले के बाद आज share markets पूरी दुनिया के हिले होगा है चाहे वो अमेरिका का share market हो चाहे जपान का हो पूरी दुनिया की share markets आज गिरने शुरू हो गए तो ये अगर Middle East में war होता है और ये कोई बड़ा war का रूप ले लेता है और हाथ अगर हालात हाथ से बाहर चले जाते हैं तो फिर इसके बाद मामला कहां जाके थमेगा कोई नहीं बता से बलकल और सबसे बड़ी बात है कि बड़े war की बात हो रही है और अब ये तो बिल्कुल साफ तर से लग रहा है कि यहां से लड़ाई अब बड़ी ही होने वाली है पीछे की तरफ तो कोई अपने कदम करने को तयार नहीं है ये लड़ाई कहा तक जाएगी क्योंकि अगर पूरे मिडलिस्ट की बात की जाए इस वक्त कच्चे क्रूड ओयल का सबसे बड़ा उत्पादक है और अगर वहां से इस तरह की लड़ाई छिड़ती है खाड़ी देशों में इस तरह की लड़ाई या टेंचन का माहौल रहता है तो पूरी दुनिया पर इस पर असर पड़ेगा और पूरी दुनिया पर इस पर क्या असर पड़ेगा ये नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे फिलाल हमारे साथ बने रहे हैं